लोगों को हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे अपने थर्ड लेक्चर में कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर के बारे में कि सॉफ्टवेयर क्या होता है, सॉफ्टवेयर का मेन योगदान क्या है हमारे कंप्यूटर में, यानी सॉफ्टवेयर के बिना हम लोग क्या कुछ कर सकते हैं कंप्यूटर पे। ये आपको हम एकदम जीरो से हाई लेवल तक बताएंगे, यानी जीरो से आपको हीरो बना के छोड़ेंगे, यानी सॉफ्टवेयर के बारे में कि सॉफ्टवेयर किसे कहते हो, सॉफ्टवेयर की परिभाषा क्या होगा, सॉफ्टवेयर कितने प्रकार के होते हैं, ये चीज़ आपको हम बताने जा रहे हैं। तो आप हमारे चैनल पे लास्ट तक बने रहें, हमारे वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को कंटिन्यू रखें और लास्ट तक एकदम परफेक्ट आप बैठे रहें, कहीं आप डिस्टर्बेंस ना लें, कहीं आप इधर उधर मूवमेंट का कोई जुगाड़ ना करें। तो आइए हमारे स्क्रीन पे हम आपको बताने जा रहे हैं कि सॉफ्टवेयर क्या है। सॉफ्टवेयर की परिभाषा आपको एक ऐसा बहुत ही इजी तरीके से बताने जा रहा हूँ कि जिससे आपको याद नहीं करना है, आपको एकदम समझ के रखना है अपने पास, अपनी मेमोरी में वो चीज़। आइए हम आपको यहाँ पे बता देते हैं कि सॉफ्टवेयर क्या है। देखिए सॉफ्टवेयर के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। It is a set of computer data and instructions that tells the computer how to work, often broken into two major categories. यानी सॉफ्टवेयर क्या है, एक सेट है, ग्रुप है डाटा और इंस्ट्रक्शन के ग्रुप को हम लोग क्या कहते हैं, सॉफ्टवेयर कहते हैं। सॉफ्टवेयर एक सिस्टमेटिक वे है, काम करने का एक तरीका है, एक शेड्यूल है जिस पे हम लोग उस पे अपने वर्क को कंप्लीट करते हैं बिना किसी, ऐसे नहीं कि आप सॉफ्टवेयर चाहे जैसे चला लो। सॉफ्टवेयर क्या होता है, एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन, इंस्ट्रक्शंस का मतलब होता है एक रूल्स रेगुलेशन को फॉलो करते हुए अपने कंप्यूटर पे हम लोग काम एज ए सिस्टमेटिक वे में काम करते हैं। ठीक है, किसी भी टास्क को कंप्लीट करने के लिए मुझे एक क्या करना चाहिए, मुझे एक पाथ, सही पाथ पता होना चाहिए कहाँ कहाँ पे मुझे जाना है तो आपका काम हो पाएगा। ऐसा नहीं कि चाहे जैसे ऑन कर लो चाहे जैसे चला लो, ऐसा होता तो हर कोई कंप्यूटर चला लेता। यानी कंप्यूटर को चलाने के लिए एक आपको बहुत अच्छा अनुभवी या आप कह सकते हो बहुत अच्छी जानकारी आपको पास, आपके पास होनी चाहिए, तभी आप एक कंप्लीट टास्क कर पाओगे। यानी आप किसी भी वर्क को कंप्लीट करने के लिए कंप्यूटर पे आपको विशेष जानकारियाँ होनी चाहिए, तब आप जा कर के किसी भी कार्य को अच्छे से एकदम फिनिश कर पाएंगे। तो हम आपको डेफिनेशन हिंदी में बता देते हैं। इंस्ट्रक्शन या डाटा या प्रोग्राम के समूह को सॉफ्टवेयर कहते हैं। ठीक है, तो सॉफ्टवेयर कितने प्रकार के होते हैं? जनरली हमारे सॉफ्टवेयर टू टाइप्स के होते हैं, एक आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर, एक आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। सिस्टम सॉफ्टवेयर को हम लोग कई नाम से जानते हैं, जैसे विंडोज और ओएस। ओएस का मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम, नाम से ही पता चल जाता है कि ऑपरेटिंग सिस्टम हमारे सिस्टम को क्या करना, ऑपरेट करना, चलाना, एज ए ड्राइवर जैसा बोल सकते हो कि जिसको गाड़ी चलाना आता होगा वही ड्राइव करेगा। हर कोई नहीं कर सकता है कि बैठ जाओ गाड़ी चलने लगेगी। ऐसे कंप्यूटर है, कंप्यूटर को चलाने के लिए, मेरे हार्डवेयर को चलाने के लिए कंप्यूटर में एक सॉफ्टवेयर रखना पड़ता है। उस सॉफ्टवेयर का नाम होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर। यानी कि बहुत सारे सॉफ्टवेयर आए और अभी आ ही रहे हैं, आगे आते भी रहेंगे। क्यों? क्योंकि मेरे सॉफ्टवेयर में भी कई वर्जन होते हैं, नए नए वर्जन आ रहे हैं। जैसे इस समय विंडोज़ टेन है, विंडोज़ एट है, विंडोज़ सेवन है। इसके पहले बहुत सारे सिस्टम सॉफ्टवेयर आए और ख़त्म भी हो गए, और इस समय प्रेजेंट में विंडोज़ सेवन, एट, टेन चलते हैं। ठीक है, तो हम आपको यहाँ पे बताते हैं कि सॉफ्टवेयर कितने प्रकार के होते हैं। सॉफ्टवेयर आपके जनरली दो ही टाइप्स के होते हैं, एक आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर, एक आपका एप्लीकेशन। सिस्टम सॉफ्टवेयर आपका, जिसे हम लोग ओएस भी कहते हैं और विंडोज़ भी कहते हैं। ठीक है, तो सिस्टम सॉफ्टवेयर के हमने उदाहरण भी आपको लिख दिया यहाँ पे। देखिए, विंडोज़ आपका Windows seven, Windows eight, Windows ten, Linux, Unix, ऐसे और भी हैं, 98 भी है, विंडोज़ विस्टा है, विंडोज़ 95, विंडोज़ एनटी, विंडोज़ एमी, बहुत सारे ओएस। क्या आप एक से ज़्यादा ओएस अपने कंप्यूटर में रख सकते हो? बिल्कुल, एक से ज़्यादा ओएस रख सकते हैं, लेकिन दो से ज़्यादा नहीं रख सकते हैं। एक को स्विच करेंगे तो दूसरा हमारा ऑपरेट करेगा। और हमारे सॉफ्टवेयर हार्डवेयर को सपोर्ट करते हैं। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों के आपस में जो कनेक्टिविटी होती है, जो कम्युनिकेशन होते हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं? सॉफ्टवेयर काम करने को प्रोग्राम कहते हैं, उसको हम कनेक्टिविटी को कहते हैं कि आपस में कम्युनिकेशन, बातचीत सही से चलता है, दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। अगर आप ओएस ज़्यादा बिट का लेते हो, चौंसठ बिट, तो हमारे हार्डवेयर भी लेटेस्ट होने चाहिए। अगर हार्डवेयर आपका लेटेस्ट वर्जन नहीं है तो दोनों का कम्युनिकेशन, दोनों का वार्तालाप वार्तालाप नहीं हो पाता है प्रॉपर में। तो आइए हम आपको बताते हैं, जैसे अभी सिस्टम सॉफ्टवेयर बताया, system software is a responsible, यहाँ पे लिखा हुआ है responsible for controlling, integrating and managing the individual hardware component. यानी जो हमारा जो सिस्टम सॉफ्टवेयर है ये हमारे हार्डवेयर को क्या करता है, इंडिविजुअल मैनेज करता है, कंट्रोल करता है और किसी भी कार्य को कंप्लीट करने में रिस्पॉन्सिबल भी है। अगर नहीं है आपके कंप्यूटर में सिस्टम सॉफ्टवेयर तो आपका कंप्यूटर ऑन नहीं हो सकता है। ठीक है, अगला देखिए यहाँ पे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है आपका। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, इस सॉफ्टवेयर का मतलब होता है कि एक फुलफिल रिक्वायरमेंट्स को कंप्लीट करना, एक स्पेसिफिक टास्क जो होते हैं उसको हम एक कंप्लीट करने के लिए अपने कंप्यूटर में मुझे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होती है। किसी भी टास्क को कंप्लीट करने के लिए अलग-अलग एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर भी हैं, जैसे फोटो सेट करना है तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर रखना होता है। कोरल पे अगर मुझे बैनर, पोस्टर, इनविटेशन, बिडिंग ये सब कार्ड तैयार करना है तो मुझे वहाँ पे कोरल ड्रा चाहिए। और मुझे अगर एप्लीकेशन तैयार करना है, नोटबुक तैयार करना है, एक्सेल पे डाटाबेस तैयार करना है, पे स्लिप तैयार करना है, एम्प्लॉय का आपका डिटेल्स तैयार करना, वो सब मेरे पास होना चाहिए, उसे हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहते हैं। वैसे एप्लीकेशन को हिंदी में अनुपयोग कहा जाता है। ऐसे सॉफ्टवेयर जिसका प्रयोग हम अपने दैनिक उपयोगी चीज़ों में लेते हैं उसे हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहते हैं। फ़ोटो बनाना है तो फोटोशॉप चाहिए, पेंटिंग करना है तो पेंट, पेंटिंग सॉफ्टवेयर चाहिए, आपको एडिटर, वीडियो एडिटर चाहिए तो तभी वीडियो एडिट होगा, आपको फ़ोटो एडिट करना है तो फ़ोटो एडिटर होना चाहिए। यानी मेरे पास बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर हैं जो हम इंडिविजुअल उसके थ्रू काम कर सकते हैं। यहाँ पे हमने लिखा भी है, application software are design to fulfil the requirements of the user for performing specific task. एक कंप्लीट टास्क को कंप्लीट करना, such as creating documents, spreadsheet, database, publication, doing online research, sending email, design graphics, running business etc. यानी इतना आप वर्क कर सकते हो, यानी बिना एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के आप अपने कंप्यूटर में किसी भी टास्क को कंप्लीट नहीं कर सकते हैं। तो आप लोग यदि मेरे इस चैनल में अगर नए मेहमान हैं तो चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि सब्सक्राइब करेंगे तभी आप मेरे प्रोग्राम, मेरे जो है वीडियो को आप लेटेस्ट जो आए दिन हम लोग अपलोड करते रहते हैं तभी आपको मिल पाएगा। और इसके लिए आपको कोई बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट भी नहीं करना है, इस, इसलिए आपको कर देना चाहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक, शेयर और कमेंट अवश्य करें, जिससे आपको नए-नए प्रोग्राम, नए-नया वीडियो आपको अपडेट मिलता रहेगा। बहुत सारे वीडियो हमारे अभी पड़ गए हैं और आप चाहें तो आप उससे अपनी जानकारियाँ फ्री ऑफ कॉस्ट ले सकते हैं। तो यदि हमारे वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा हो तो कमेंट ज़रूर करें, यदि अच्छा है तो भी बताएं और गड़बड़ है तब भी बताएं। यानी आप मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर करें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।